हेलो एवरीवन, आज neetpg के एस्पेक्ट में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक Japanese encephalitis के बारे में बात करेंगे और इसके नेचुरल साइकिल, एम्पलीफिकेशन साइकिल के बारे में डिस्कस करेंगे। वेक्टर और मनुष्यों में इसका क्या प्रभाव होता है, वैक्सीन, कंट्रोल और एंडेमिक एरिया की भी बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं इसके नेचुरल साइकिल के बारे में। तो इसका natural cycle ardeid bird, mosquito और ardeid bird के बीच होता है। ardeid bird ऐसे बर्ड्स होते हैं जो माइग्रेशन करते हैं, ऐसे पक्षी, ऐसे बर्ड्स जो माइग्रेशन करते हैं। अब इसके दूसरे साइकिल की बात करते हैं तो इसका दूसरा साइकिल होता है एम्पलीफिकेशन साइकिल, जो पिग, mosquito और पिग के बीच काम करता है। सुअर, mosquito और सुअर के बीच में होता है एम्पलीफिकेशन साइकिल। और इस बीच डेड एंड होस्ट होते हैं घोड़े और मनुष्य, horse and man. Japanese encephalitis को पूर्वांचल में chamki bukhar भी कहते हैं। इसके अलावा इसका दूसरा नाम दिमागी बुखार भी है। नेचुरल साइकिल के बारे में हम लोग बात कर चुके हैं। इसके नेचुरल रिजर्वायर, नेचुरल साइकिल के बारे में थोड़ा और विस्तृत रूप से जान सकते हैं। तो सबसे पहले इसमें birds, pond herons, cattle egrets, poultry birds, ducks and sparrow. Pond herons से मतलब बगुला से है और कैटल इग्रेट से मतलब सफ़ेद बगुला से है। इसके अलावा पोल्ट्री में होने वाले पक्षी, डक्स एंड स्पैरो, ये सारे नेचुरल रिजर्वायर हैं। कैटल कैटल यह नेचुरल होस्ट नहीं होते बल्कि सिर्फ मच्छरों को आकर्षित करते हैं। घोड़ा ही एकमात्र पालतू जानवर है जिसमें इंसेफ्लाइटिस के लक्षण पाए जाते हैं। neetpg दो हज़ार अठारह में एक क्वेश्चन पूछा था, AMPLIFIER host क्या होते हैं? तो सुअर इसके AMPLIFIER host होते हैं और इसके AMPLIFIER host होने की वजह यह है कि कई जगहों पर सौ प्रतिशत सुअरों की संख्या Japanese encephalitis virus से संक्रमित हो सकती है, जिसकी वजह से इसे AMPLIFIER host कहते हैं। और यह संक्रमित सुअर बड़ी संख्या में मच्छरों को संक्रमित कर सकते हैं। अब बात करते हैं Japanese encephalitis के वेक्टर mosquito के बारे में। तो जापानी बुखार या Japanese encephalitis एक ऐसी बीमारी है जो मच्छरों के काटने से फैलती है और इसमें क्यूलेक्स विष्णु ग्रुप के CULEX TRITAENIORYNCHUS एक ऐसी प्रजाति है जो यह बीमारी को प्रमुखता से फैलाती है। आमतौर पर जापानी बुखार या Japanese encephalitis ग्रामीण इलाकों में अधिक होता है, जहां चावल की खेती अधिक होती है, या ऐसी जगह जो पानी से भरी होती है, ऐसी जगहों पर यह पनपता है। साथ ही साथ ऐसी जगहें जहां सूअरों का पालन होता है वहां पर ये मच्छर तेज़ी से पनपते हैं। और CULEX TRITAENIORYNCHUS एक डर्टी मच्छर है, गंदगी में पैदा होने वाला मच्छर है।
जब यह मच्छर संक्रमित पालतू सुअरों को काटता है तो यह मच्छर भी संक्रमित हो जाता है और नौ से बारह दिन के इंक्यूबेशन पीरियड के बाद मच्छर इस वायरस को दूसरे होस्ट में ट्रांसमिट कर देता है। अब बात करते हैं Japanese encephalitis का ह्यूमन में क्या प्रभाव होता है। तो ह्यूमन Japanese encephalitis virus के लिए इंसिडेंटल डेड एंड होस्ट होता है और ह्यूमन टू ह्यूमन Transmission अभी तक नहीं देखा गया है। और जिन्हें भी यह मच्छर काटता है उनमें डिसीज़ नहीं देखा गया है और जिन लोगों में डिसीज़ देखा गया है और इनएपरेंट इन्फेक्शन, एसिम्टोमेटिक इन्फेक्शन है, उनका ratio one is to two fifty है। जब किसी ह्यूमन को यह मच्छर काटता है तो उस ह्यूमन में वायरस का लेवल इतना नहीं बढ़ पाता है कि वह व्यक्ति किसी और व्यक्ति को संक्रमित कर सके, इसलिए मनुष्य या ह्यूमन को Japanese encephalitis का डेड एंड होस्ट कहा जाता है और Japanese encephalitis का मैन टू मैन Transmission नहीं देखा गया है। अब बात करते हैं Japanese encephalitis के course of disease in human. ये तीन स्टेज में होता है। सबसे पहला स्टेज होता है प्रोड्रोमल स्टेज। इस स्टेज में वायरस मस्तिष्क और रीढ़ की हड्डी को प्रभावित करता है। यह स्टेज दो से तीन दिन तक रहता है। नब्बे प्रतिशत लोगों को बेचैनी, सिर दर्द और थकान महसूस होता है। दूसरा स्टेज होता है इंसेफ्लाइटिस स्टेज। इसमें तापमान अड़तीस से चालीस दशमलव सात डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है और सामान्य तौर पर यह तीन से चार दिनों तक रहता है। इस स्टेज में बेहोशी, बोलने में परेशानी और मस्तिष्क का इंट्राक्रेनियल प्रेशर बढ़ जाता है। साथ ही साथ कन्वर्जेंस ट्रेमर भी आ सकते हैं और हेमीप्लेजिया, क्वाड्रिप्लेजिया और कोमा भी एक लक्षण हो सकता है। और सबसे आखिरी स्टेज होता है लेट स्टेज, जिसे रिकवरी स्टेज भी कहते हैं, और यह स्टेज चार से सात सप्ताह तक रहता है। इस स्टेज में मरीज स्वस्थ होना शुरू हो जाता है और इस स्टेज में तापमान और ई एस आर के साथ साथ न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स भी सामान्य होने लगते हैं। Japanese encephalitis का केस फैटेलिटी रेट बीस से चालीस परसेंट तक होता है। अब बात करते हैं कंट्रोल ऑफ Japanese encephalitis, यानी कि इसे कैसे कंट्रोल किया जा सकता है। तो सबसे पहले इसमें बात करते हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने Japanese encephalitis वैक्सीन की शुरुआत की थी दो हज़ार छह में, जिसका नाम है S A fourteen fourteen two. और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया गाइडलाइन के मुताबिक इस वैक्सीन को यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में भी शामिल किया गया है और इसे नौ महीने की एज में मीजल्स के साथ दिया जाता है और इसका दूसरा डोज डी पी टी बूस्टर के साथ सोलह से चौबीस महीनों में दिया जाता है। छः महीने से कम उम्र के बच्चों में यह टीका नहीं दिया जाता है क्योंकि इस समय मैटरनल एंटीबॉडी बच्चों के शरीर में होती है।
अगर बात करें देश के किन किन इलाकों में इस वायरस का प्रभाव ज़्यादा है, तो अभी तक तिरासी डिस्ट्रिक्ट जो है एंडेमिक घोषित किए हुए हैं, जिसमें यूपी, असम, वेस्ट बंगाल और कर्नाटक के डिस्ट्रिक्ट सबसे ज़्यादा है। इस वायरस का सबसे ज़्यादा असर एक से पंद्रह साल के बच्चों में होता है। और बात करें अगर वेक्टर कंट्रोल की, तो इसके लिए इंसेक्टिसाइड्स मेलाथियन और फेनिथ्रोथियन दिया जाता है और यह अल्ट्रा लो वॉल्यूम इंसेक्टिसाइड्स होता है और इसका एरियल या ग्राउंड फॉगिंग किया जा सकता है। अगर बात करें neetpg के ओल्ड क्वेश्चन के लिए, अगर पूछा जाए काला आजार के एंडेमिक स्टेट्स कौन कौन से हैं, तो इसमें बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश और वेस्ट बंगाल आते हैं और ये ओल्ड क्वेश्चन है। Thank you.